तो आज में मेरी रसविंग बना रहे हैं सूजी के लड़ू सूजी के लड़ू खाने में तो टेस्टी होते हैं लेकिन टेस्ट के साथ साथ बहुत एलदी होते हैं चलो तो शिरु करते हैं मैंने लड़ू बनान के लिए एक कटोरी सूजी ले लिए मैंने वारिक वाली सूजी लिया अगर आपके पास मोटी वाली है तो तो थोड़ा मिक्सी में चला लें और इसी कटोरी से दो कटोरी दूद ले लिया है ये पीट में करीब 200 ग्राम सूजी मैंने इसी कटोरी से दो कटोरी दूद ले लिया है ये करीब ना पें तो करीब आदा लिटर दूद है मैं गेश चालू कर लूँगी इसी दूद में डाल दूगी मेरे 3 लीटर दूद की मलाई जो मैंने फ्रीज में रख कर जमाई है बहुत मोटी जमी है आप देख सकते हैं मलाई बिल्कुल रोटी के जैसी मोटी है आप देख सकते हैं तो तीन लीटर दूद था वो फ्रीज में रख दिया तो इसकी ऐसी मोटी मलाई जम गई है मैंने सारे दूद की मलाई ले लिए तो अब ये करीब 600 ग्राइब दूद हो गया है तो इसको गरम होने देते हैं इस तूद से ऊड़ा जाल दूद से लड़ू बनाएंगे हमारे लड़ू बहुत ही मावेदार बनकर तैयार होगे आप अगर पासके सरह तो इसी में केशड डाल दें थोड़ी सी मैं डालूघी केशर जाल दोग इसी में केशर डाल दूगा इसी तीस-पैंऒ्री स्केश डाल तो अभी डाल दी तो इससे क्या तलर निकल के आ जाएगा तब तक यह गरम होगा दूद को में अच्छे से गरम कर लेना इधर दूद गरम हो रहा है तब तक मैं सूजी को सेक लोंगी दूसरी साड़ मैंने कडाई रख दिया गरम होने तो मैं इसमें डाल लोंगी एक बहुत छोटे चमच एक चमच गी ले लिए मैंने ज़ादा गी नहीं लेना सूजी को सेकने में अगर आप चाहे तो बिना गी के भी शेक सकते हैं लेकिन मैंने एक छोटे चमच से चमच जब ले लिया अब मैं डालूंगे सूजी है सूजी को हम लो टू मीडियम फ्लेम पर शेकेंगे हैं आई पर नहीं शेकेंगे निए सूजी जल जायेगी इसको अच्छे से शेक लेना है सूझी का थोड़ा सक कल्रителя हो गया है देखने से और शेक ना सब्सक्राइब केशार चौड़ दिखने में अच्छा लग रहा है और पकने देते हैं थोड़ा गार्डा तो सूजी के लड़ू काई तरीके से बनाए जाते हैं लेकिन इस तरीके से बहुत ही टेस्टी लड़ू बन कर तयार होते हैं सूजी की अलकी खुश्वू आने लग गई है हमें सूजी को बिल्कुल जादा कलर चेंज नहीं करना है अब जादा नहीं पकाना है तो मैं दूद के साथ और पकाएंगे इसको तो मैं गैस बंद कर दिया लेकिन कड़ाई बहुत गराम है तो मैं एक मिनट इसको ऐसे चलाती रहूंगी अब कड़ाई भी थंडी हो गई है तो मैं सूजी को छोड़ दूगी दूद को देख लेते है आप देख सकते हैं दूद गाड़ा हो गया है तो मैं गैस को बंद कर दूँगी और इसको थोड़ा थंड़ा होने देती हूं अलका से ठंडा होने देते हैं गरम गरम में नहीं डालेंगे इसमें हम सूजी डालेंगे वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना तभी आपको सबजबाएगा आगे का प्रोसीजर तो मैंने अब गैस बंद कर दिये हैं दूद को थोड़ा थंडा होने देती हूं पहले तब बताती हूं आपको अमको गैस बंद करें 15-20 में दूद काफी थंडा हो गया है तो मैं डालूंगे इसमें सूजी गरम ध्यान रखना है गरम गरम में नहीं डालना है मिक्स कर देंना अच्छे से अब बची हुआ दाल है निसको को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे लग अच्छे डंगत कर देंगे खचत श priests 10-15иц मिन पाउनत के लिए मैंने तो में टुचब बंदर मिम्नहें हैँ जाई सिर्ट चौकर ड़ो जोंगी तो मैं डालूंगे इसमें कुछ मैंने काट कर रख लिया तो मैं इसको अलका सब मूण लोंगी बहुत जादा घीलेने की जरूरत नहीं है और हमें इनको जादा टाइक जरूरत नहीं है बस में एक मिनट के लिए ये शेक लूगे इनको इसमे डाल दूंगी मैं ये मैंने 4-5 का तो बहुत ही टेस्टी लगेंगे लड़ू इन से और जादे दिन भी चलते हैं इनकी शीलन वगेर निकल जाती है तो मैंने इनको एक से डियर्ड नट बूल लिया गैस बन कर दूंगी इनको जादे नहीं बूलना और नारियल का कलर विचे नहीं करना बस इतना ही बूलना ह तो मैंने ड्राइफ फूट्स और नारियल को निकाल लिया इनको साड़े में रख दूंगी तो दस पंदर मेंट हो चोकें देख लेते हैं सूजी को वाव कितना अच्छा कलर आया है आप देख सकते हैं सूजी फूल गया और पूरा दूद सूजी ने पी लिया है तो हम इस तो अब हम इसको शेकेंगे अच्छे से इस टाम पर आप डालें इसमें थोड़ा सा गी नाश्ते वाले चमच से चार-पांच चमच गी डाल दिया है आप आपके साथ से कम जादा कर सकते हैं चोटा चमच था इसलिए मैं चार-पांच चमच डालें अगर बड़े चमच चम चमच ही बहुत है और अगर जादा सूख लगेगा तम बाद में और डाल लेंगे एक दो चमच गी गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखना है आई नहीं करना नहीं तो जल जाएगी सूजी इसको ऐसे ही दीमे दीमे शेक ना इस तरीके से लड़ू बनाते तो बहुत ही टेस के लिए बना रहे हूं आप देखते रहे हूं आपको अपने पता चल जाएगा कि कैसे दानेदार बनेंगे लड़ू गणेश फेस्टिवल चल रहे हैं तो मैं इनको बोग के लिए बना रहे हूं मैंने गर में गंडेश चीश ताफित कर रहे हैं तो मैं पहले बनाए थे बेशन के और मोजा को खटम हो गए हैं तो मैं आज सूजी के लड़ू बना रहे हूं बोग के लिए बना सकते हैं तो अगर आपको शॉप्ट लड़ू चाहिए तो इस स्टेज पर गेश को बंद कर दें और इसमें बूरा मिला लें ठंडा करके तो इसके सॉप्ट लड़ू बन जाएंगे लेकिन मैं तो बिल्कुल दानेदार लड़ू बनाऊंगी तो इसको और पकाऊंगी तो बिल्कुल दानेदार लड़ू बनकर तैयार होंगे तो देखते रहे हैं आप देखने में ब पका लिया है अब मैं डाल दूंगी यह मैंने जो ड्राइफ रूट से नारियल रखा है इसको मिक्स कर दूंगी क्या इसका फ्लेम बिल्कुल से में अब देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं खाने में बहुत ही टेश्टी होते हैं इस तरह से बनाते हैं तो अब इसके आप मोदक भी बना सकते हैं या सिंपल लड्डू भी बना सकते हैं जो आपकी मर्जिय शेव दे सकते हैं कि अख्षे से दानेदार हो गए लड्डू तो मैं यश्ट बंद कर दूँगी और उनको ठंडा होने दूँगी घस कर दी है बंद ईसको और ऐसे एक मिनट तक बूलूंगी कर ग्याइस कडाई बहुत गराम है इसलिए इसको चलाती रहूंगा आप देख सकते मिल्कुली र सूजि या बुरय शी तैंल गैस बन डिया अब मैं इसमें इसको अलग निकाल लो चालूपी प्टार थंडा आगज देती हु अब देख सकते हैं को भी बिल्कुल दाना दाना देख रही है को पुलकुल बुरय के वह गई है यह सब्सक्सकिया. भाने दार बन कर ताुरम को मैं बना पा नोने देते हूं थोड़ी दे थे अभी गरम घरम में बूर काल दें तो बूर पानी ठोड देगा अब मैं अदर में ज़ा लाहिए पाउडर में 5 27 Ilagy डिया है को बनार डाल दिया मारुडर सब्सेरा चौट के सब्सक्राइब ऑफ सब्सक्राइब में टेलों झालते हैं टो के सब्सकी बहुत है इस मिकुष ऐसे तो अब इसना ठंडा हो गया है कि हम लड्डू बना सकते हैं ans anirens में बूरा कि विल्कुल देखो सूजी के जैना ही लग चाना हिसा जिस थी अब सक पना आप इसना है कि गीला है अब मैं डालूंगी इसको बहुत जादा ठंडा नहीं करना नहीं बाद में लड्डू नहीं बनेंगे मैंने गुन-गुने से में डाल दीए बूरा मिक्स करेंगे अच्छा से अगर आपको लगे कि सूका है तो आप या तो दूद के चीटे देले या फिर थोड़ा सा गी डा मुझाएंगे और जादा बना रहे हैं तो घी डालें नहीं तो दूद से जादा दिन नहीं चलते लड्डू और गी डालेंगे तो बीस-पद-चीश तिन आराम से चल जाएंगे कि आप चाहें तो इसी से मोदग बना सकते मैं मोदग कसांचा ले लिया में मोदग बना कर दिखाऊंगी इसमें थोड़ा सा गी लगा देंगे आपकी अंदर चिपकेना इसको बंत कर लेंगे एक बॉल बनाएंगे इसमें अच्छे से दबाते हुए बनाएं खोलेंगे आप देख सकते हैं कितना अच्छा मोदग बनकर तयार हुआ है तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा मोदग बनकर तयार हुआ है निकाल लेंगे ऐसे और बना लेंगे ऐसे और मोदग बना लेंगे कि इसी तरीके से मोदग बना लेंगे कि इतना सुन्दर मोदग बन कर तेयार हो यह तो मैंने इस तरीके से इस तरीके से चोटे चोटे बना लेंगे देखने में नहीं लग रहे हैं बिल्कुल कि सूजी के लड्डू है कि इस तरीके से हम सारे लड्डू बना लेंगे तो मैं बना लेते हुआं फिर बार में देखाते हैं तो लीजिया बन कर तयार लड्डू मैंने इनको लड्डू का सेप दिया गोल बनाया और इनको मोदग का सेप दिया दोनुए तोड़ी मेंनत तो लगती है के लिए कुछ पाने के लिए कुछ को ना पड़ता है तो टेष्टी करणा करना है तो मैंनत तो करना पड़ेगी लेकिन बहुत ही टेस्टी वन कर तुर आप बीजरूर ट्राइब कीजिये अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को कर लेना ऐसी बीडियों लाते रहते हैं ताकि आप आने वाली वीडियों को देख सकें बने रही हमारे साथ ऐसी एल्डी और टेस्टी रेसीपी देखने के लिए मिलते हैं एक नई रेसीपी के साथ तब तक के लिए नमस्कार